तो फाइनली आज bhola movie का टीजर आ गया है, जो कि tamil movie kaithi की रीमेक हिंदी वर्जन है। 2019 में दिवाली के मौके पर kaithi रिलीज होकर पूरे थिएटर में धूम मचा दिया था, जिसका बजट 25 करोड़ रुपए था और बॉक्स ऑफिस पर 110 करोड़ का कारोबार किया था। इसी फिल्म को दोबारा से ajay devgn अपने ही फिल्म प्रोडक्शन में बना रहे हैं, जिसमें कास्ट की बात करें तो ajay devgn, tabbu और sanjay mishra आदि काम कर रहे हैं। कुछ दिन पहले इन्होंने एक और फिल्म को प्रोड्यूस किया था। 2016 में आई फिल्म शिवाय, जो कि थिएटर पे कुछ खास काम नहीं कर पाई थी, लेकिन उसकी कहानी अच्छी थी। फिल्म भोला की कहानी उत्तर प्रदेश के लखनऊ से स्टार्ट होती है, जो कि ajay devgn की बेटी एक अनाथ आश्रम में रहती है। उसको बताया जाता है कि कल आपसे कोई मिलने आ रहा है, आज रात जल्दी से सो जाओ। और पूरी मूवी इसी रात भर की घटना पर बेस्ड है। जिस तरह से ajay devgn का फर्स्ट लुक दिखाया गया है, कसम से मज़ा आ गया। वो पैरों के बीच से कैमरा निकालना और उनको गीता पढ़ते हुए दिखाना, क्या खतरनाक सीन है। जहाँ तक मेरा ओपिनियन है, karthi को कोई रिप्लेस नहीं कर सकता है, जो कि kaithi movie में मेन lead role में है। उनका जो हर एक सीन में टच है और फाइट सीन जो कमाल की है, और जो kaithi movie में bgm है, भाई साहब क्या bgm है। एक समय था जब उस bgm को मैं अपना रिंगटोन बना के रखा था। kaithi के सामने भोला का bgm थोड़ा सा फीका लगता है, लेकिन bhola movie में भी bgm अच्छा है। अगर आपने kaithi movie को नहीं देखा अभी तक तो आप यूट्यूब पे सर्च करके देख सकते हैं, वहाँ पे फ्री है। आपको क्या लगता है karthi का रोल अच्छे से ajay devgn निभा पाएंगे या नहीं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में।